नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ Numerical Problems को सॉल्व करने वाले हैं Series Resonant circuit के रिगार्डिंग, या ऐसा कह सकते हो series resonance in LCR circuit के रिगार्डिंग। देखिए इस वीडियो में ओके यहाँ पे हम लोग टोटल फोर क्वेश्चंस लिए हैं, ठीक है, बारी बारी से सबको सॉल्व करेंगे। ये अपना पार्ट वन है। इसके बाद एक और वीडियो आएगा जिसमें कुछ तीन या चार और प्रॉब्लम हम लोग लेंगे Series Resonant circuit के रिगार्डिंग। देखिए इन प्रॉब्लम से आपको जो है डिफरेंट फॉर्मूलाज को है ना थोड़ा मैनिपुलेट करके यूज करने आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहला जो क्वेश्चन लिए है मेरे प्यारे व्यूअर्स हम लोग, वो क्या है, वो कुछ एक सर्किट है इस प्रकार का जहाँ पर एलिमेंट्स आपका सीरीज में कनेक्टेड है। सौ ओम का रेजिस्टेंस गिवन है, एट हेनरी का अपने पास इंडक्टेंस है और क्या है टू माइक्रोफराड का कैपेसिटेंस गिवन है कैपेसिटर का। हमें जो है प्यारे व्यूअर्स रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पता करना है, टोटल इंपिडेंस जो होगा रेजोनेंस पर वो पता करना है और पीक वैल्यू पता करना है करंट का, ठीक है। अच्छा दो सौ वोल्ट का अपने पास जो है एक सोर्स भी है जो कनेक्टेड है, ठीक है। सो यहाँ देखिएगा मेरे प्यारे व्यूअर्स, सबसे पहले तो वन में देखो गिवन क्या क्या है अपने पास, है ना, जो भी गिवन है उसको एक बार यहाँ पे लिख लीजिए। अपने पास आर गिवन है हंड्रेड ओम्स का, अपने पास इंडक्टर गिवन है जिसका इंडक्टेंस है एट हंड्रेड हेनरी का, साथ ही साथ मेरे प्यारे व्यूअर्स हमारे पास कैपेसिटर गिवन है जिसका कैपेसिटेंस है टू माइक्रोफराड। तो आप इसे ऐसे लिख सकते हो टू इंटू टेन पे पावर माइनस सिक्स फराड, ठीक है, माइक्रो गिवन है, मिली रहता तो टेन पे पावर माइनस थ्री लेते, ठीक। यहाँ पर देखिएगा प्यारे व्यूअर्स, हमें सबसे पहले तो पता करना है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, अर्थात एफ नॉट के वैल्यू को पता करना है। इसका फॉर्मूला क्या देखे थे Series Resonant circuit के लिए, जो था two pi under root L C, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा वन बाई ये जो टू पाई है इसको डायरेक्ट सिक्स पॉइंट टू एट ले लेते हैं, ठीक है, क्यू बाई टू है और इंटू पाई का value three point one four multiply करोगे तो आपको मिलेगा सिक्स पॉइंट टू एट। तो हम लोग इसको डायरेक्टली पुट करेंगे, इसका वैल्यू आप याद भी रखिए क्योंकि यहाँ पे हर जगह पर ये काम आने वाला है। इंटू ये रूट में आएगा एल, एल अपना कितना है एट हेनरी है और यहाँ पे है टू इंटू टेन पे पावर माइनस सिक्स, ओके। तो यहाँ देखिएगा प्यारे viewers, one by six point two eight into eight to sixteen होगा और यहाँ टेन पावर माइनस सिक्स है, है ना, तो सिक्सटीन इंटू टेन पे पावर माइनस सिक्स। आप अच्छा ये फ्रीक्वेंसी है, ठीक है ना, ये जो फ्रीक्वेंसी निकलेगा ये हर्ट्स में निकलेगा, ठीक है। सो इसे कैसे लिख सकते हैं, one by six point two eight into four into ten पे पावर माइनस थ्री, ठीक है, सिक्सटीन का रूट फोर और टेन पावर माइनस सिक्स को टेन पावर माइनस थ्री ले लिया, ये हो गया F naught. So F naught कितना आ रहा है, मल्टीप्लाई करके देखिए तो इससे कितना होगा, अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पर लगभग मिलेगा 25.12, ठीक है, इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री, कुछ ऐसा। सो इसे ऐसे लिख लेते हैं, आ, इसे जो है कुछ इस प्रकार से लिख लेते हैं, टेन पे पावर थ्री बाय यहाँ पे हंड्रेड ले लेते हैं, ठीक है, ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ होगा F naught is equal to ten पे power five by twenty five hundred twelve, कुछ इस प्रकार से। ओके, अब जो है यहाँ पर थोड़ा सा देखिएगा तो इसे कैसे डिवाइड कर सकते हैं हम लोग। अगर हम लोग अगर टेन थाउजेंड भी लेते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, ten ten thousand into ten करके डिवाइड कर सकते हैं ना, ऐसे एक लाख होगा पच्चीस सौ बारह। और अगर हम लोग इसको कैलकुलेटर से डिवाइड करेंगे तो हमें वैल्यू कुछ ऐसा मिलेगा thirty nine point eighty hertz का, ठीक है, कुछ इस प्रकार का। ओके, आप अपने से भी एक बार चेक करके देख सकते हैं। अब हमें दूसरा क्या पता करना है, दूसरा हमें पता करना है टोटल इंपिडेंस एट रेजोनेंस। अब देखो रेजोनेंस पर, ठीक है, एट रेजोनेंस, रेजोनेंस पर जो टोटल इंपिडेंस होता है सर्किट का, ठीक है, Series Resonant circuit का, वो आर से इक्वल होता है। It means है कि यहाँ पर जो Z होगा वो रेजिस्टेंस के वैल्यू 100 ओम से इक्वल होगा। रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है, 100 ओम, सो इंपिडेंस आपका हो जाएगा 100 ओम। फिर हमें जो है करंट पता करना है ना, current, peak value of current. देखो जो पीक वैल्यू होगा करंट का वो कब होता है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर होता है। तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर करंट का वैल्यू अगर आपको निकालना है तो वो I naught is equal to E, E naught by R से मिलता है। ओके, माफ़ कीजिएगा, ई not by Z से मिलेगा जो टोटल इंपिडेंस होता है सर्किट का। अभी ई नॉट अपने पास 200 वोल्ट है और जो जेड है इंपिडेंस जो है सर्किट का रेजोनेंस पर वो आर से इक्वल है, और आर अपने पास कितना गिवन है, 100 गिवन है। तो पुट कर दो तो यहाँ पे आपको 2 एम्पियर का करंट ऐसा मिलेगा, ठीक है। अब चलिए हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है उसकी तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा मेरे प्यारे व्यूअर्स, दूसरा क्वेश्चन अपना क्या है, an inductance of 5 milli henry, capacitance 0.1 microfarad and a resistor are connected in series. Okay, ये तीनों सीरीज में कनेक्टेड है with an AC source of 10 volts. ठीक है, find the resonant frequency and voltage across R, L and C at resonance given R is equal to 100 ohm. पहले तो जो जो गिवन है ना वो लिख लेते हैं, ठीक है। देखो अपने पास पहले इंडक्टेंस गिवन है that is 5 milli henry का, तो 5 इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री हेनरी कर देते हैं। फिर कैपेसिटेंस गिवन है तो इसको आप कर दो 0.1 इंटू टेन पे पावर माइक्रो है तो सिक्स फराड कर दो, minus six farad. Resistance hundred ohm का गिवन है एंड में, और अपने पास एक एसी सोर्स गिवन है, है ना, एसी सोर्स गिवन है टेन वोल्ट्स का, मतलब ई का वैल्यू टेन वोल्ट्स गिवन है अपने पास। अब देखिए हमें क्या करना है, पहले तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पता करना है, और वोल्टेज जो है ना अक्रॉस रेजिस्टेंस के क्रॉस जो वोल्टेज होगा, इंडक्टर के क्रॉस जो वोल्टेज होगा, कैपेसिटर के क्रॉस जो वोल्टेज होगा, वो हमें पता करना है। अब देखो, और वो भी पता कब करना है, रेजोनेंस पर। तो रेजोनेंस पर क्या होता है, जो वोल्टेज होता है इंडक्टर और कैपेसिटर के क्रॉस वो सेम होता है। तो अगर आप दोनों में से कोई एक भी निकालेंगे तो दोनों का वोल्टेज मिल जाएगा, ठीक है, वोल्टेज दोनों के क्रॉस मिल जाएगा। रेजिस्टेंस का हमें अलग से निकालना होगा। तो आइए इस चीज़ को करते हैं। पहले क्या पता करना है, पहले पता करना है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। फॉर्मूला क्या है, one by two pi, two pi under root L C. One by two pi को सिक्स पॉइंट टू एट ले लेते हैं direct, under root L C. L कितना है, फाइव इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री, सी कितना है zero point one into ten पे पावर माइनस सिक्स, ठीक है। आइएगा थोड़ा सा देखिएगा, F naught is equal to one by six point two eight into under root, अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, आपको यहाँ पे मिलेगा ज़ीरो पॉइंट, एक मिनट, ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलेगा, ठीक है। इन दोनों को साथ में अगर ले आओ तो यहाँ होगा टेन पे पावर माइनस नाइन। थोड़ा यहाँ देखिएगा, one by six point two eight under root, इसको फाइव बाई टेन करके यहाँ पे क्या किया जा सकता है, टेन ऊपर लाया जा सकता है ना, तो यहाँ पे टेन पे पावर माइनस टेन आ जाएगा, तो फाइव इंटू टेन पे पावर माइनस टेन, ओके, ठीक है। ये ज़ीरो पॉइंट फाइव है ना, तो इसको फाइव बाई टेन लेके कर रहे हैं काम, ठीक है। यहाँ पे होगा आपका one by six point two eight, five को अगर करो तो कितना होगा, टू पॉइंट टू फोर लेके चल सकते हैं, ओके, टू पॉइंट टू फोर लेके चल सकते हैं इसको, फाइव का रूट को। एंड यहाँ पे टेन पे पावर माइनस टेन है, तो इसका क्या हो जाएगा, टेन पे पावर माइनस फाइव। अब यहाँ पे देखिएगा, इन दोनों को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, इन दोनों को, तो राउंड ऑफ करके फोर्टी लगभग मिलेगा हम लोग को, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा टेन पे पावर माइनस फाइव। सो यहाँ आप ऐसे ले लीजिए one by fourteen into ten पे पावर फाइव। अभी वन को फोर्टीन से क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा, तो हमें मिलेगा zero point zero seven one four, ठीक है। इस कैलकुलेशन हम लोग करके रखे हैं, ठीक है, टेन पे पावर फाइव, ओके। अभी क्या करते हैं, इसे ऐसे लिख देते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, माफ़ कीजिएगा, सेवन वन फोर इंटू टेन पे पावर टू, इंटू टेन पे पावर थ्री, इस प्रकार से इतना हर्ट्स हो रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, इसको हंड्रेड से अगर मल्टीप्लाई करें तो हमें मिलेगा seven point one four into seven ten पे पावर थ्री है, इसको किलो में कन्वर्ट कर दो तो किलो हर्ट्स हो जाएगा। इतना किलो हर्ट्स का रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी जो है हमें मिल रहा है क्वेश्चन नंबर टू के लिए। अभी अपने को वोल्टेज पता करना है across resistance, across inductor, across capacitor. तो पहले जो है हम लोग वोल्टेज पता कर लेते हैं across resistance. Across resistance voltage पता करने के लिए पहले तो हमें, क्योंकि हम लोग जो पता कर रहे हैं वो रेजोनेंस पर पता कर रहे हैं, तो इसके लिए हमें जो रेजोनेंस पर करंट होगा, जो मैक्सिमम करंट होता है उसका वैल्यू चाहिए, और जो आपका रेजिस्टेंस है वो चाहिए। रेजिस्टेंस तो पता है लेकिन आई नॉट नहीं पता है, तो पहले आई नॉट निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा, इसको यहाँ ब्रैकेट में कर लेते हैं। सिंस I not जो है पीक करंट है, जो आपका ई बाई are से इक्वल होता है, या ई नॉट भी ले सकते हो, क्योंकि एसी सोर्स का जो पावर है अपने पास वो टेन वोल्ट्स गिवन है, तो यहाँ पे टेन और रेजिस्टेंस आपके पास हंड्रेड ओम गिवन है, तो इसको सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन एम्पियर का करंट मिलेगा। ठीक है, काट दोगे ना ऐसे तो ज़ीरो पॉइंट वन एम्पियर का करंट मिल जाएगा। सो यहाँ पे जो वोल्टेज होगा अक्रॉस रेजिस्टेंस एट रेजोनेंस वो कितना होगा, V R is equal to I naught that is zero point one into resistance कितना आपका हंड्रेड का है। ठीक है, मल्टीप्लाई कर दोगे तो जो वोल्टेज होगा across resistance at resonance is ten volts. ठीक है, अब दूसरा वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर निकालना है, तो वो क्या होगा, आई नॉट इंटू इंडक्टर के द्वारा जो रिएक्टेंस होता है that is omega L, है ना। और चूंकि हमारे पास रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पता है और हम लोग जो पता कर रहे हैं ना वोल्टेज, वो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर पता कर रहे हैं, इसलिए इसको ओमेगा नॉट ले लेंगे। अब देखो ओमेगा नॉट एल का वैल्यू तो नहीं है हमारे पास, लेकिन आई नॉट का वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट वन। ओमेगा नॉट का वैल्यू हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, टू पाई एफ नॉट ले, ले सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ओमेगा जो है ये आपका टू पाई एफ से इक्वल होता है। ओके, सो ओमेगा नॉट है तो एफ नॉट यहाँ पर यूज कर सकते हैं। ठीक है, और इंडक्टेंस अपने पास गिवन है, है ना, कितना गिवन है, फाइव इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री। अब आओ इसको यहाँ पर पता करते हैं। So zero point one into two pi का वैल्यू डायरेक्ट ले लो six point two eight. F naught निकाले थे ना अभी, कितना आया था F naught, seven point one four kilo hertz था, तो ऐसा करो इसको डायरेक्ट ले लो seven point one four into ten पे पावर थ्री हर्ट्स ले लेते हैं। ठीक है, डायरेक्ट एफ नॉट का value seven point one four into ten पे पावर थ्री ले लेते हैं, इंटू फाइव इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री। अब देखो टेन पे पावर माइनस थ्री, टेन पावर थ्री दोनों कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास यहाँ बचेगा zero point one into six point two eight into seven point one four into five. इन सबको मल्टीप्लाई करने के बाद हमें जो है वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर मिल जाएगा, है ना, एट रेजोनेंस। ओके, इन सबको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे लगभग आपको twenty two point four one वोल्ट्स मिलेगा, ठीक है। सो जो वोल्टेज होगा अक्रॉस इंडक्टर वो आपको इतना मिलेगा एट रेजोनेंस। अब चूंकि यहाँ पर जो वोल्टेज हमें पता करना है वो रेजोनेंस पर पता करना है, तो एट रेजोनेंस, एट रेजोनेंस हम लोग ये देखे थे कि जो वोल्टेज था अक्रॉस इंडक्टर और जो वोल्टेज होता है अक्रॉस कैपेसिटर, ये आपका E इंटू क्यू होता है। मतलब है कि जो वोल्टेज अप्लाई किया गया है, वोल्टेज कितना अप्लाई किया गया है, 10 वोल्ट्स का, ठीक है, और Q times ज़्यादा होता है दोनों में ही, दोनों के अक्रॉस जो वोल्टेज होता है एट रेजोनेंस वो Q times ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर देखो 10 इंटू कुछ टाइम्स ज़्यादा तो है ना, टू, टू पॉइंट कुछ टाइम्स समथिंग यहाँ पे ज़्यादा है। उसी प्रकार से है ना, सिमिलर तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिमिलरली है ना, रेजोनेंस के इस कंडीशन की मदद से हम लोग क्या करेंगे, VC को VL से इक्वल लेकर के इसको भी 22.41 वोल्ट्स ले लेंगे। देखिए ये सब कैरेक्टरिस्टिक्स है, है ना, इस, इस कैरेक्टरिस्टिक को कहते हैं voltage magnification in series resonant circuit. ये Series Resonant circuit का एक चीफ कैरेक्टरिस्टिक है। अगर आपने वीडियोस नहीं देखा है ना तो एक बार देखिए, लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, पूरा प्लेलिस्ट है Electricity और Magnetism का। So voltage across capacitor, voltage across inductor at resonance दोनों क्या होता है, इक्वल होता है E इंटू क्यू से, ठीक है। क्यू यहाँ पे क्वालिटी फैक्टर है। अब जब वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर हमें रेजोनेंस पर इतना मिल रहा है तो कैपेसिटर के अक्रॉस भी इतना ही होगा। सो ये अपना सेकेंड क्वेश्चन था। ओके, अब कहाँ चलते हैं, अपने थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, a capacitor a 15 ohm resistor and 101.5 M H given है, मतलब milli henry inductor are placed in series with 50 hertz AC. देखो 50 हर्ट्ज यहाँ पर जो अल्टरनेटिंग करंट लिया है ना उसका यहाँ पर फ्रीक्वेंसी गिवन है, ठीक है, वोल्ट्स नहीं गिवन है, फ्रीक्वेंसी गिवन है। सो यहाँ पे हम लोग एफ का यूज करेंगे। Calculate the capacitance of the capacitor, है ना, जो भी जो कैपेसिटर यहाँ पर गिवन है उसका हमें कैपेसिटेंस कैलकुलेट करना है। If the current is observed in phase with the voltage. चलो अपने पास एक कंडीशन गिवन है जिससे कि हम लोग रेजोनेंस वाला, अ, जो कैरेक्टर्स था उसको यूज कर सकते हैं। गिवन क्या है, if the current is observed in phase with the voltage. देखो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आपका जो करंट है ना, करंट वो वोल्टेज के साथ इन फेज में कब रहता है, कब रहता है, जब रेजोनेंस हैपन हो रहा होता है या फिर रेजोनेंस का फिनोमेनन अक्कर हो रहा होता है। उस केस में जो करंट है और जो वोल्टेज है ये दोनों फेज में होना ही चाहिए। ये रेजोनेंस होने का एक कंडीशन है Electrical Circuits में, ठीक है। सो it means ये है कि हमें यहाँ पर जो कैपेसिटेंस कैलकुलेट करना है कैपेसिटर का, वो एट रेजोनेंस कैलकुलेट करना है। थोड़ा समझिएगा, ये सब क्वेश्चंस में कंडीशंस गिवन है। ओके, जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखो तो फाइंड द रेजिस्टेंस, यहाँ पे वोल्टेज अक्रॉस निकालना था एट रेजोनेंस, हम लोगों ने एक कंडीशन यूज़ किया, समझ पा रहे हैं? जिस प्रकार से पहले क्वेश्चन में भी आपने देखा कि टोटल इंपिडेंस निकालने के लिए हम लोग क्या किए, कंडीशन यूज़ किए, उसी प्रकार से यहाँ कंडीशन मेंशन्ड है, इसी कंडीशन के यूज से हम लोग जो है कैपेसिटेंस पता कर सकते हैं, ठीक है। सो आइए इसके लिए यहाँ पर हम लोग पेज ले लिए हैं अपने पास। पहले तो देखिए कि गिवन क्या क्या है, जो चीज़ें गिवन होती हैं पहले उसे लिख लेना ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि क्वेश्चंस को बार बार देख करके जो है ना वैल्यूज़ लिखने में थोड़ा दिक्कत होगा। एल भी गिवन है ज़ीरो पॉइंट, माफ़ कीजिएगा one hundred one point five मिली है तो टेन पे पावर माइनस थ्री हेनरी ले लेते हैं। और एक फ्रीक्वेंसी गिवन है जो एसी सोर्स अप्लाई किया हुआ है, डेट इज फिफ्टी हर्ट्स का, ठीक है। हमें जो है प्यारे व्यूअर्स क्या करना होगा, कैपेसिटेंस कैलकुलेट करना है कैपेसिटर का। अगर जो करंट ऑब्जर्व किया जा रहा है सर्किट में वो फेज में है वोल्टेज के साथ, तब अब देखो अगर करंट जो है सर्किट में अगर वो वोल्टेज के साथ फेज में है, इसका मतलब ये है कि वहां पर रेजोनेंस की बात हो रही है, रेजोनेंस की, ओके, रेजोनेंस की बात हो रही है। और ये रेजोनेंस जो है एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर प्ले में आता है जिसको हम लोग कहते हैं रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। ओके, सो हम लोग ये कह के मतलब हम लोग ऐसा लेके चलेंगे कि यहाँ पर जो एसी सोर्स गिवन है ना उसका फ्रीक्वेंसी जो है ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर सेट है, मतलब एफ नॉट का वैल्यू अपने पास पता है हम लोगों को, ठीक है, ऐसा लेके चलते हैं। अब देखो एफ नॉट तो हमारे पास, हम मतलब फॉर्मूला तो हमें पता है two pi under root L C, इसी की मदद से प्यारे व्यूअर्स हम लोग कैपेसिटेंस जो है कैपेसिटर का इस गिवन कंडीशन पर अर्थात रेजोनेंस पर पता कर लेंगे, ठीक है। बोथ साइड्स को पहले तो स्क्वायरिंग कर लीजिए, सो एफ नॉट स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा फोर पाई स्क्वायर और यहाँ एल सी आ जाएगा। अब देखो तो क्या यहाँ से सी कैलकुलेट नहीं किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है, F square L F naught square इस प्रकार से, ठीक है। वैल्यूज को पुट करेंगे तो थिंग्स और बढ़िया हो जाएगा हमारे पास। So one by four into pi square है, पाई का वैल्यू कितना होता है थ्री पॉइंट वन फोर होता है, तो अगर हम लोग इसका स्क्वायर करेंगे थ्री पॉइंट वन फोर का तो लगभग वैल्यूज को राउंड ऑफ करके नाइन पॉइंट एट सिक्स ले एट सिक्स हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आपके मन में अगर कुछ भी डाउट है आंसर्स को लेकर के, जैसे हम लोग कोई आंसर यहाँ पता किए, ठीक है, इस प्रकार से आया है ना, और बुक में मान लीजिए कि जो डेसिमल के बाद का पार्ट है वो डिफरेंट है, तो उसमें आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर एग्जामिनेशंस में जैसे आई I T jam की बात करें तो वहाँ पर न्यूमेरिकल जो सेक्शन होता है वहाँ पर आप देखना जो आंसर जब वो लोग देते हैं ना तो आंसर कोई एक रेंज में देंगे, जैसे 22.41 आया हम लोग का तो वो हो सकता है वो रेंज में दे दे 22.41 से 22.46 के बीच आंसर आना चाहिए, इस प्रकार का वो रेंज दे देते हैं, इसलिए हमारा आंसर सही है। ठीक है, चलिए अच्छा, पाई स्क्वायर का वैल्यू कितना ले लिए, 9.6, एल अपने पास गिवन है 101.5, 10 पे पावर माइनस थ्री गिवन है, एफ नॉट जो है 50 है, इसको 2500 ले लेते हैं। ओके, नाउ ऐसा करो यहाँ पर कि जो सी का वैल्यू है ना, ठीक है, वो आप अपने से अभी कैलकुलेट करके बताओ। ठीक है, सी का वैल्यू आप खुद से कैलकुलेट करो, और अगर मान लीजिए कि हम लोग अगर कर भी देते हैं तो 25 इंटू फोर करेंगे ना तो टेन थाउजेंड हो जाएगा, है ना, इस प्रकार से ten thousand into nine point eight six into one zero one point five कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। ठीक है, ओके, सो आप इसको बताओ कैलकुलेट करके, सॉल्व करके कि यहाँ पर कितना फराड में आंसर आ रहा है, या फराड में नहीं आ रहा, या माइक्रो फराड में आ रहा है, है ना, ठीक है, पिको फराड में आ रहा है, किसमें आ रहा है, ये चीज़ आप कैलकुलेट करके बताइए। ये छोटा सा काम आपके लिए छोड़ते हैं। अब चलिए हमारा जो क्वेश्चन नंबर फोर है उस पर चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, in series LCR circuit the resonant frequency is 800 hertz, the half power points are obtained at frequencies 745 and 855 hertz, calculate the value of Q। देखो मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर जो Q है ना, ये क्वालिटी फैक्टर है जो आपका इक्वल होता है किससे, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी बाई बैंडविड्थ से, F two minus F one band width होता है। ठीक है, और ऐसे हम लोग जनरली क्वालिटी फैक्टर का एक और फॉर्मूला पढ़े थे, omega naught L by R, ये भी होता है, बट एक और तरीके से बैंड वाइडिथ और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के रेशियो के रूप में भी इसको एक्सप्रेस हम लोग कर सकते हैं। ठीक है ना, और एक और चीज़, क्यू अपना यूनिटलेस और डायमेंशनलेस होता है। अब देखो यहाँ पर LCR circuit का एफ नॉट तो अपने पास गिवन है 800 हर्ट्ज, साथ ही साथ हमारे पास हाफ पावर पॉइंट्स भी गिवन है। तो यहाँ पर जो छोटा वाला है ना, ये आपका क्या है, एफ वन है, जिसको आप 745 हर्ट्ज ले लो, और जो बड़ा वाला है ना उसको आप 855 हर्ट्ज जो है उसको आप एफ टू ले लो। ठीक है, एफ वन जो है इसको आप कह सकते हो लोअर हाफ पावर, और जो एफ टू है उसको आप कह सकते हो अपर हाफ पावर। ऐसे नेम यही होता है, कहीं कहीं पर लोअर कट ऑफ पावर भी कहा जाता है, ठीक है, अपर कट ऑफ पावर भी कहा जाता है। तो बुक्स के अकॉर्डिंग जो है कभी-कभी टर्म्स का जो नाम है थोड़ा वेरी भी करता है। सो क्यू का वैल्यू आसानी से यहाँ पे कैलकुलेट किया जा सकता है। एफ नॉट के जगह पर 800 हर्ट्स हो जाएगा, नीचे में आपका एफ टू के जगह पर 855 रख दो, एफ वन की जगह पर 745 रख दो, और चूंकि रेशियो ऊपर नीचे दोनों तरफ हर्ट्स है तो भाई यहाँ कोई यूनिट नहीं आएगा। सो यहाँ पे कर दो आप 800 बाई यहाँ पे आपको मिल जाएगा 110, 0 और 0 यहाँ से कैंसिल कर देंगे तो क्वालिटी फैक्टर हमें मिलेगा 11777, यहाँ 30 होगा, है ना, थर्टी हो जाएगा तो पॉइंट कितना होगा, सेवन ट्वेंटी टू, और फिर एट अगर होगा तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन, और फिर इसी प्रकार से ये क्या होगा, रिकर करेगा। तो आप इसको अगर राउंड अप करो तो सेवन पॉइंट थ्री का क्वालिटी फैक्टर हमें यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। सो ये अपना चौथा क्वेश्चन था। सो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या किए, कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व की Series Resonant circuit के रिगार्डिंग। ये अपना पार्ट वन था, ठीक है। इसके बाद एक और पार्ट आएगा, उसमें भी कुछ तीन चार क्वेश्चंस रहेंगे, ओके, इसी डिफरेंट थोड़ा, इससे थोड़ा डिफरेंट प्रकार का क्वेश्चंस रहेगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।